Assalamu alaikum. Uh, students, we are going to talk today about Tabuk expedition. ठीक है, um, जब तक बाकी लोग भी ज्वाइन करना स्टार्ट करते हैं, ठीक है, अभी तो बस चंद ही लोग आए हुए हैं। We'll still wait for one minute and then we are going to start with, uh, ठीक है ना, अभी तो एक वन एट्थ अवाम आई हुई है, बाकी सब ज्वाइन करते जाएंगे तो we are going to start. I think let's let's wait for minute. ठीक है, अच्छा, लास्ट क्लास में हमने बैटल ऑफ Hunain का डिस्कशन कर लिया था, ग़ज़वा Hunain जिसको आप कहते हैं, and subsequently the siege of Taif as well we talked about. ठीक है ना, कि किस तरीके से Holy Prophet peace be upon him ने बैटल ऑफ Hunain के बाद ताइफ को कैप्चर करने का फैसला किया and eventually he did that as well. ठीक है, although Prophet peace be upon him and the companions returned after 40 days because वो जो वहाँ के लोग थे बनु हवाज़ैन के एंड बनु सकीफ के, they had shut themselves in the fortresses. <clears throat> Sorry, but eventually we know कि <clears throat> Holy Prophet peace be upon him was um, successful. ठीक है, in a sense के जो वहाँ के लोग थे they eventually reverted back to Holy Prophet peace be upon him. चलें, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। We are going to today start with this topic called the Tabuk expedition. Topic का नाम है Tabuk expedition. आपकी खिदमत में अर्ज करते हैं। ठीक है, we are going to first learn about the background of this um, of this entire Tabuk expedition. देखो, एक्सपीडिशन का क्या मतलब होता है कि वहां पर हम गए, ठीक है, एंड uh, थोड़ी बहुत छोटी छोटी शायद में भी लड़ाइयाँ हुई and then we eventually return back. ठीक है, that is how you differentiate between. वैसे एक्सपीडिशन कहते हैं uh, एक एक आप एक जगह पर गए, वहां पर आपने जो है ना वो सॉर्ट ऑफ इन्वेड किया और वहां पर मे बी स्किर्मिशेस हुई, अच्छी जगहों से पढ़ा होता तो पता होता स्किर्मिश किसको कहते हैं, and then eventually you return. ठीक है ना, तो let's talk about the uh, background of this uh, expedition, which is uh, the so-called Tabuk expedition. Holy Prophet peace be upon him ने सबसे पहले मुसलमानों को एनकरेज किया था to fight against the Byzantine, Syrians या रोमन्स। एक ही बात है, ठीक है ना, ये बात तो हमें पता है कि all of all the three are the same. In eighth A H in during the battle of Mu'ta, battle of Mu'ta के बाद मुसलमानों के और जो बाइजेंटीन्स हैं उनके रिलेशंस हो गए थे आपस में वर्स, उनके रिलेशंस आपस में हो गए थे खराब, और इस खराब रिलेशंस की वजह से बाइजेंटीन्स भी हमसे नफरत करते थे और मुसलमानों की भी जो है ना वो एक खुन्नस थी कि भाई हमें सीरियंस को जो है ना वो एक सबक सिखाना है। तो the first cause that you are going to write in the background in, in, of this Tabuk expedition is that कि Holy Prophet peace be upon him and Muslims wanted to teach a lesson to the Byzantines, क्योंकि आपको याद हो बैटल ऑफ Mu'ta के अंदर जैद बिन हारिस, जाफर बिन अबू तालिब एंड खालिद बिन वलीद तीन, सॉरी एंड अब्दुल्ला बिन रवाहा, तीनों की डेथ के बाद इवेंचुअली खालिद बिन वलीद किसी तरीके से मुसलमानों को बचाकर वापस लेकर आए थे मदीना, राइट। तो एक तरीके से विक्ट्री तो थी कि मुसलमानों का अ, कोई ज्यादा नंबर में शहादत नहीं हुई, लेकिन इवेंचुअली वैसी जीत नहीं थी जैसी बदर, ट्रेंच इन मौकों पर हमें अ, अ, या Khaybar इन मौकों पर हमें मिली थी। तो मुसलमानों को कहीं ना कहीं दिल में था कि बस हमें इनसे जो है ना वो बदला लेना है। दूसरा point that you are going to write in the background is, भाई इस्लाम अब दिन ब दिन जो है ना वो फैलता जा रहा है, ठीक है। Islam is going to expand everywhere, ठीक है ना। इस्लाम मक्का, मदीना, हिजाज का ये जो पूरा इलाका है, ठीक है, इसमें इस्लाम फैल चुका है। अब इस चीज का गुस्सा, इस चीज को रोकने के लिए जो रोमन एम्पेरर था या जो सीरियन एम्पेरर या जिसको आप बाइजेंटीन एम्पेरर कहते हो, हरकल उसको उर्दू में बोलते हैं, इंग्लिश के अंदर इट इज कॉल्ड हेराक्यूलस या हरक्यूलिस। ये जो सांप थे हेराक्यूलस या हरक्यूलिस सांप, ये बड़े खार में थे कि इस्लाम बहुत ज्यादा फैलता जा रहा है। तो prophet peace be upon him को इंटेलिजेंस के थ्रू पता चला था। अब यहाँ पर आपको ये चीज समझनी है, ये वर्ड मैंने यहाँ पर अपने नोट्स में इस्तेमाल किया हुआ है, इंटेलिजेंस। भाई ये इंटेलिजेंस दूसरा नाम है किसका? स्पाइस का। लुक एट योर स्क्रीन्स, मैंने हाईलाइट भी किया और लिख भी दिया है, ठीक है। तो prophet peace be upon him को स्पाइस के थ्रू पता चला था कि जो हेराक्यूलस साहब हैं, जो रोमन्स हैं, वो एक जबरदस्त आर्मी तैयार कर रहे हैं, ठीक है ना। और उनकी आर्मी जो तैयार हो रही है वो Tabuk के करीब तैयार कर रहे हैं। Tabuk जगह का नाम है, सिंपल एज दैट, अंडरस्टैंडेबल, ठीक है ना। तो Holy Prophet peace be upon him ने और मुसलमानों ने ये सोचा कि भाई कुछ करना तो पड़ेगा, ये आर्मी बना लेंगे तो आर्मी, अच्छा इनका इरादा पता है क्या था कि आर्मी जमा करते हैं Tabuk पर और वहां से सीधा हम जो है ना वो मुसलमानों के ऊपर आकर जो है ना वो हमला करेंगे। तो this was the second reason why Holy Prophet peace be upon him wanted to do an expedition in the region of Tabuk. अच्छा, the third cause that you are going to write um, in your answer is that कि भाई Tabuk जो था that was an important trading center, ठीक है ना। मुसलमानों ने ऐसी बहुत सारी गजवाएं और जंगें लड़ी हैं, आगे चल के भी हम खुलफा राशिदीन के दौर में भी पढ़ेंगे, इस चीज का जिक्र करेंगे कि मुसलमानों को हिरा चाहिए था पर्शिया के अंदर because was that was the trading hub, Damascus चाहिए था जिसको आप उर्दू में दमिश्क कहते हो because that was the trading hub in Syria. तो Tabuk भी एक ऐसी जगह थी जो कि इंपॉर्टेंट ट्रेडिंग टाउन माना जाता था, उस जमाने का एक अच्छा सिटी माना जाता था, प्रॉस्पेरस माना जाता था। और अगर मुसलमान इस Tabuk को फतेह कर लेते, इस Tabuk को कॉन्कर कर लेते, तो पता है क्या फायदा होता कि सीरिया, ये देखो इधर, अपनी स्क्रीन पर देखो, सीरिया से आने वाले हैं लोग कहां पर? सीरिया से आने वाले हैं लोग मदीना, और फिर मदीना से लोग कहाँ जाते थे? मक्का। ये रूट था ना, याद है बैटल ऑफ बदर पढ़ाते हुए बताया था, अबू सुफियान का भी यही रूट था, ठीक है ना। तो भाईजान अगर हम Tabuk कैप्चर कर लेते तो इजीली हम सीरिया से अपने कारवांस लाते जाते, कोई मसला ही नहीं होता, हमें आगे अपना दीन फैलाने में भी आसानी होती, यानी कोई रोक टोक नहीं होती। तो इन सारी तमाम ट्रेडिंग, प्रोसेलिटिज्म, इन तमाम रोक टोक को हटाने के लिए होली प्रॉफिट पीस बी अपॉन हिम ने और मुसलमानों ने आपस में डिसाइड किया कि we are going to make an expedition to Tabuk, ठीक है ना। अच्छा, चौथा रीजन या चौथा चीज जो अपने प्रिपरेशन से पहले that you can add in your answer is that कि Tabuk एक दूर दराज इलाका है। अल्लाह ताला ने भी Tabuk के मौके पर, we will learn in a while कि बहुत सारी आयतें आई, बहुत सारे मिरेकल्स भी हुए। अल्लाह ताला भी ये टेस्ट करना चाहते थे कि वो कौन से मुसलमान हैं जो Tabuk expedition के मौके पर, जाहिर है इतनी दूर जगह है, रियल मुसलमान ही सपोर्ट करेंगे ना। मिसाल के तौर पे अगर आपको याद हो बैटल ऑफ बदर, ओहद ट्रेंच वगैरह में अब्दुल्ला बिन उबै बोलता था या रसूल अल्लाह मैं आपके पीछे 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 आ रहा हूँ, और फिर गोली हो जाता था, ठीक है, नौ दो ग्यारह नवाज शरीफ की तरह। तो बिल्कुल इसी तरीके से Holy Prophet peace be upon him ये चेक करना चाहते थे अल्लाह with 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 of course permission from अल्लाह ताला कि भाई कौन सच्चे दिल से मुसलमान है, क्योंकि सच्चे दिल से मुसलमान हुए बगैर जो मुनाफिकीन थे या जिनके दिलों में ईमान नहीं था, वो कभी भी इतनी मुश्किल जर्नी में हमारा साथ नहीं देते। और अभी हम थोड़ी देर में बात करेंगे इसके ऊपर कि कुछ ऐसे कंपेनियंस भी थे जो जो, जो बेचारे हमें ज्वाइन नहीं कर सके, तो अल्लाह ताला ने फिर उनको कई एक दिन के बाद माफ़ी जो है ना वो सूरह तौबा के आयतें रिवील हुए and eventually they were forgiven. Anyhow, तो ये सारी चीजें हमारे पास बैकग्राउंड के अंदर आएंगी। बैकग्राउंड के अंदर मैंने आपको जल्दी से समराइज करेंगे, तीन चार बातें बताएंगे, ठीक है ना। बैटल ऑफ Mu'ta के बाद मुसलमान बाइजेंटीन्स को सबक सिखाना चाहते थे, इसलिए हुआ था Tabuk expedition. दूसरा, मुसलमान हर जगह फैलते जा रहे थे, इससे सीरियंस जल रहे थे, तो उन्होंने Tabuk पे आर्मी तैयार करना स्टार्ट कर दी, तो होली प्रॉफिट ने बोला रोकना तो पड़ेगा ही। तीसरी चीज, Tabuk expedition, तब Tabuk जो था वो इंपॉर्टेंट ट्रेडिंग टाउन था, उसको Holy Prophet peace be upon him और मुसलमान कैप्चर करना चाहते थे। चौथा, Holy Prophet peace be upon him check करना चाहते थे कि किसके दिल में कितना ईमान है, कौन सच्चा मुसलमान है, क्योंकि सच्चे मुसलमानों के अलावा कोई भी हमारा साथ नहीं देता। तो this was the background of this entire thing called the Tabuk expedition. Now अब जरा देख लीजिए प्रिपरेशन दोनों साइड्स की, प्रेप क्या है, किस तरीके से हुआ, क्या जो है ना वो <clears throat> हमारे लिए हालात हैं। मुस्लिम मुसलमानों के लिए बड़ा मज़े का एक मार्का है, ठीक है ना, एक मज़े का बड़ा इंटरेस्टिंग वाकया है, क्योंकि उस वक्त मदीना के अंदर जो है ना वो कई मुश्किलात आई हुई थी, उसके ऊपर थोड़ी देर में आऊंगा।
हेराक्लियस जो साहब थे, ठीक है, ही हेराक्लियस कौन है? I am writing on your screens as well. He is the Roman emperor, Byzantine, Roman, Syrian या बाइजेंटीन, बच्चों ये सब एक ही चीज है, रोमन, सीरियन या Byzantine, it's all the same, ठीक है। He is the emperor Heraclius, ठीक है ना। वो भाई अपने साथ चालीस हजार का लश्कर, कुछ बुक्स में आता है sixty thousand and plus whatsoever, ठीक है ना। तो you can use of course this figure forty thousand का, इतना बड़ा लश्कर लेके ही started to reach the started he in fact reached a region called Al Balqa. Heraclius ने चालीस हजार लोग जमा किए, चालीस हजार लोग के साथ साहब जो है ना वो साहबजादे कहाँ गए? In the region of Al Balqa. जब Holy Prophet peace be upon him को ये बात पता चला, आप सोचें अपने जहन में, मुझे बताएं Holy Prophet peace be upon him को ये बात किसने बताई होगी? Holy Prophet peace be upon him को बात बताई स्पाइस ने। अब सवाल ये सर स्पाइस कौन थे? भाई स्पाइस होते थे हमारे ट्राइबल लोग। बहुत सारे ऐसे ट्राइब्स थे, फॉर एग्जाम्पल बहुत सारे ऐसे क्रिश्चियन ट्राइब्स थे या बहुत सारे ऐसे बच्चों अरब ट्राइब्स थे जिन्होंने इस्लाम तो कबूल नहीं किया था, but they had they had friendship with Medina. Friendship कह लें या अलायंस कह लें, it's the same thing. Alliance थी या फ्रेंडशिप थी विद मदीना। आ गई बात समझ में? अच्छा, मदीना के इस वक्त हालात जो है ना वो बड़े टफ से हैं, ठीक है ना। मदीना के अंदर गर्मी पड़ रही है, खाने पीने की शॉर्टेज है, सारा साल का जो खाना पीना है वो खत्म हो चुका है। क्यों? क्योंकि अनाज अभी पक के तैयार है। तो मदीना के अंदर हार्वेस्टिंग टाइम चल रहा था। यानी हार्वेस्टिंग टाइम का क्या मतलब है? हार्वेस्टिंग टाइम का मतलब ये अनाज रेडी है, सबके पास अनाज। चलो मैं तुम लोगों को एक छोटी सी एग्जांपल देता हूं तो और बात क्लियर होगी, ठीक है ना। सपोज करो आ, <clears throat> आ, एक मेला लगा है, ठीक है, वहां पे फ्री गिफ्ट्स बंटने वाले, और मैं आपको बोलता हूँ चलो चलो मेरे साथ एक अर्जेंट काम है मुझे। आप बोलोगे सर का अर्जेंट काम को फारिग करो, हमें तो मकसद है किससे, हमें तो मकसद है भाई फ्री गिफ्ट्स लेने से, ठीक है ना। बिल्कुल इसी तरह उस वक्त मदीना के अंदर ना आप समझो हार्वेस्ट का टाइम था। इसका क्या मतलब है? पूरे साल का जो खाना था वो खत्म हो चुका है, सॉरी नया अनाज जो है ना वो पक चुका है, उसको निकालना है, और प्रॉफिट अनाउंस कर रहे हैं कि हमें Tabuk जाना है। तो सिर्फ सच्चे मुसलमान ही जाएंगे ना जिनको ये बात पता होगी कि भाई ये रसूल ऐसा खाना पीना किस काम का जो हमें रसूल पाक की नाफरमानी कराए, ऐसे खाने पीने को लानत भेजे, ऐसे खाने पीने को साइड करे, ठीक है ना। ऐसा खाना पीना किस काम का जो हमें अपने रसूल पाक से दूर करे। तो सच्चे ही मुसलमान थे जिन्होंने इसमें पार्ट लिया, जो सच्चे मुसलमान नहीं थे, मुनाफिकीन थे, हिपोक्रेट्स थे, उन्होंने इसमें पार्ट भी नहीं लिया। समझ रहे हो बात को? तो बड़ी इसमें लेसन है, टेक्निकल एस्पेक्ट है यहाँ पर देखने वाली चीज। Now Holy Prophet peace be upon him announce करते हैं, अरे मदीना के अंदर तो भाई कहत आया हुआ है, ठीक है ना, खाने पीने की किल्लत है, इतनी गर्मी के आप और मैं सोच भी नहीं सकते। वहां पर हर कोई टोस्ट हो रहा है, हर हर, हर किसी का जो है ना वो फ्राई कबाब बन गया, हर कोई, इतनी गर्मी पड़ रही है, हार्वेस्टिंग टाइम भी है, पूरे साल का खाना खत्म हो गया है, अभी हार्वेस्ट नहीं करेंगे तो आगे मिले ना मिले मौका, ठीक है ना। अच्छा, तो इसमें हुआ क्या, Holy Prophet peace be upon him ने कंपेनियंस को बोला we are going to go to Tabuk. Holy Prophet peace be upon him ने अपने ये जो ट्राइब्स थे जिनके साथ Holy Prophet peace be upon him का अलायंस था, Holy Prophet peace be upon him ने उनको लेटर्स लिखकर मदद भी मांगी कि हमें आ, आपके सपोर्ट की जरूरत है, because Holy Prophet peace be upon him knew कि Tabuk का ये जो पूरा एक्सपीडिशन है ये इतना आसान होने वाला नहीं है। जैसे ही Prophet peace be upon him ने ये अनाउंस किया, जैसे अब अब दोबारा से मैं रिकैप करूंगा फिर आगे जाऊंगा। Holy Prophet peace be upon him को पता चला कि चालीस हजार जो है ना वो सीरियंस तैयार हुए in the region of Al-Balqa. Prophet peace be upon him ने फौरन अनाउंस किया कि हम भी प्रिपरेशन करेंगे। मदीना के अंदर हीट है, बहुत ज्यादा गर्मी है, मदीना के अंदर क़हत आया हुआ है, मदीना के अंदर हार्वेस्टिंग सीजन है, पूरे साल का खाना खत्म हो गया है, नया खाना रेडी है, आप निकाल लें वरना आपको मौका नहीं मिलेगा। ऐसे मौके पर प्रॉफिट अनाउंस करें कि हमें Tabuk जाना है। तो जो मुनाफिकीन थे, ठीक है ना, वो कहने लगे कि ये तो हार्वेस्टिंग टाइम है, इसमें तो हम जा ही नहीं सकते, ये तो फसल काटने का टाइम है, और अगर फसल हमने नहीं काटी तो वो तो जाया हो जाएगी, कोई और ले जाएगा। तो और फिर बहाने करने लगे, अल्लाह अल्लाह बहुत गर्मी है, ये है वो है, <laughs> समझ रहे हो। तो नखरे जब शुरू हुए ना, तो अल्लाह ताला ने फौरन से कुरान की आयतें नाजिल कर दी, जो आपके सामने मैं स्क्रीन के ऊपर आपकी हाईलाइट कर रहा हूँ। They said go not, ये थोड़ा सा चेंज कर लें, गो नॉट है, go not forth in the heat. Quran में कह रहा, कुरान में मुना, मुनाफिकीन के इस डायलॉग को अल्लाह ताला फरमाते हैं, कहते हैं ये मुनाफिकीन कह रहे थे आगे नहीं जाओ, गर्मी है, the fire of hell is hotter, जहन्नुम की आग इस सूरज की आग की तपिश से बहुत ज्यादा है, तो बहाने करना छोड़ दो। लेकिन आदत से मजबूर थे ये मुनाफिकीन, ठीक है ना, तो इन्होंने कोई हेल्प नहीं की। अच्छा, जो कंपेनियंस थे उन्होंने बढ़ चढ़ कर हिस्सा लिया, यानी आपकी सोचों से कहीं ज्यादा ज्यादा। फॉर एग्जाम्पल हजरत अबू बकर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, इन्होंने अपनी पूरी वेल्थ डोनेट कर दी। किसी सहाबी ने कहा अबू बकर अपने लिए तो कुछ रख लें आप, तो हजरत अबू बकर ने कहा Allah and his apostle are enough for me, अल्लाह और उसके रसूल मेरे लिए बहुत है। हजरत उमर ने अपनी हाफ वेल्थ दे दी, ठीक है ना, कि मेरे रसूल ने मांगे, मेरे पास जो है बस मैं लाकर, मैं होता तो मैं भी जो होता मेरे पास मैं लाकर दे देता कि या रसूल अल्लाह ये आपके कदम कदम मुबारक में मैं रखता हूँ, आप हमारी जान मांग लें, आपके लिए जान हाजिर है हमारी, ठीक है ना। तो कंपेनियंस ने बहुत बेतहाशा जबरदस्त डोनेशंस दिए, ठीक है ना। तो जब इतने सारे डोनेशंस आने लगे, फॉर एग्जाम्पल मिसाल के तौर पे look at the donation of Hazrat Usman. Hazrat Usman ने उस जमाने में नौ सौ ऊंट दिए थे। किसको कहते हैं भाई, नौ सौ ऊंट, सौ घोड़े, कितना गोल्ड दिया। अब्दुल रहमान बिन औफ, ये वही अब्दुल रहमान बिन औफ हैं जो जब मदीना आए थे तो इन इनको साद बिन रबिया जो कि अंसार थे, जो इनके मवाखात के अंदर याद है होली प्रॉफिट पीस बी अपॉन हिम ने भाई भाई बनाए थे, तो अब्दुल रहमान बिन औफ का भाई बनाया था किसको, साद बिन रबिया को। तो Holy Prophet peace be upon him जो थे इन्होंने भाई बनाया था साद बिन रबिया का अब्दुलरहमान बिन औफ को। तो साद बिन रबिया ने अब्दुलरहमान बिन औफ को कहा था कि आ जाओ मैं तुम्हारी मदद कर देता हूँ, मेरी आधी चीजें ले लो। अब्दुलरहमान बिन औफ ने बोला नहीं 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 नहीं, मुझे रास्ता दिखाओ मार्केट का। और आज अब्दुलरहमान बिन औफ Tabuk Expedition के मौके पर इन दस सालों में इतनी ज्यादा उन्होंने मेहनत की, इन नौ दस सालों में, कि अब्दुलरहमान बिन औफ ने उस जमाने के अंदर दो सौ आउंस सिल्वर डोनेट किया कि हम रिसोर्सेज खरीदें, या रसूलुल्लाह आप ये लें। जब इतना सारा, इसी तरह खवातीन ने अपने जेवरात लाके दे दिए। जब इतना सारा कंपेनियंस ने डोनेशन दिया तो जो हिपोक्रेट्स थे वो जलना शुरू हो गए। उन्होंने जल जल के नेगेटिव कमेंट्स पास किए कि इतना डोनेशन ये तो अभी भी बहुत कम है। और वाकई में ये बात तो सच थी कि ये कम था, क्योंकि Tabuk Expedition एक इतना बड़ा जर्नी है जिसके लिए हमें बहुत ज्यादा डिफिकल्टीज आनी थी, तो डोनेशन तो कम था, लेकिन तंज मार रहे थे, ओहो देखो देखो ये तो मुसलमान लुट रहे हैं, इस तरीके से उल्टी सीधी बातें ताकि मुसलमान डीमोटिवेट हो। लेकिन जो सच्चे मुसलमान थे ये सहाबा कराम, उन पर कोई फर्क नहीं पड़ा, उन्होंने बढ़ चढ़ कर डोनेशन दी। यहाँ तक कि Holy Prophet peace be upon him ने हजरत उस्मान के बारे में कह दिया कि इतना बड़ा डोनेशन, नौ सौ ऊंट, सौ जो है ना वो घोड़े, दो सौ आउंस सोना, from this day onwards nothing will harm Usman. इतनी बड़ी फजीलत दे दी रसूल पाक ने हजरत उस्मान बिन अफ्फान को, जो कि हमारे तीसरे खलीफा भी बने आगे चल के, समझ रहे हो। तो बढ़ चढ़ कर डोनेशंस आया। इस तरह तीस हजार का हमारा लश्कर उस जमाने में तैयार किया रसूल पाक ने। और फिर मुसलमानों ने आपस में रेडी वेडी चीजें करके Prophet peace be upon him started to go to Tabuk, यानी मदीना से निकले। अच्छा अब मेरी बात सुनिएगा, यहाँ पर Holy Prophet peace be upon him जो थे उन्होंने मोहम्मद बिन मसलमा को मदीना का इंचार्ज बनाया कि आप मदीना को देखेंगे, और Prophet peace be upon him ने अपनी फैमिली की जिम्मेदारी रखी हजरत अली के हाथ में। हजरत अली को Prophet peace be upon him नहीं लेके गए, तो हजरत अली भाग भाग के आए Prophet peace be upon him के पीछे कि या रसूलुल्लाह मुझसे नहीं रहा जाता, ये पहला ऐसा इंसिडेंट है जिसमें मैं आपके साथ नहीं होऊंगा, मुझे चलना है। तो उस वक्त Holy Prophet peace be upon him ने फरमाया, अली तुम मेरे लिए ऐसे ही हो जैसे हारून मूसा के लिए थे, मगर मेरे बाद कोई नबी नहीं होगा। O Ali, you are to me as Harun was to Musa, except that there will be no prophet after me because I am खातमुन नबीयीन। होली प्रॉफिट ने बोला मैं आखिरी नबी और रसूल हूँ, मेरे बाद कोई नबी और रसूल दूसरा नहीं होगा, लेकिन तुम्हारी निस्बत मुझसे ऐसी है, you are affiliated to me as Harun was to Musa. तो इतनी बड़ी बड़ी फजीलत हजरत अली को भी दी, हालांकि हजरत अली ने पार्टिसिपेट करना चाह रहे थे लेकिन प्रॉफिट ने मना किया। फिर इस तरीके से with this army Holy Prophet peace be upon him और तमाम मुसलमान जो है ना वो Tabuk की तरफ निकलते हैं। अब इधर देखें, ये हमारा मदीना, सपोज this is Tabuk, ठीक है ना।
अब यहां से यहां तक पहुंचना है, तीस हजार लोग हैं, ठीक है, इत, हाँ, और कैमल्स हमारे पास इतने नहीं है, हजार ग्यारह सौ कैमल्स की शॉर्टेज है। तो एक एक कैमल पर, one camel was ridden by eighteen men, बारी बारी, मैं बैठा, फिर दो ही और बैठा, फिर अट्ठारह अठारहवें नंबर के बाद मेरा नंबर दोबारा आएगा। समझ रहे हो बात को? तो इस तरीके से मुश्किलात। अच्छा, बीच रास्ते में इलाका पहाड़ी है, मिट्टी है, गर्मी बहुत पड़ रही है, मुसलमानों को खाने पीने की किल्लत है। कुछ मुसलमानों ने अपने कैमल्स को ज़िबा करके गोश्त भी खाया, मजबूर हो गए थे। कुछ ने पत्तों से काम चलाया, कुछ वाइल्ड मे बी बेरीज वगैरह आप दे ठीक है ना, इस तरह कर करा के कर करा के खाने का कुछ मजबूरी पूरी की, पानी की अब मजबूरी कैसे पूरी करें, तो रसूल पाक से कंप्लेन की कि या रसूल अल्लाह प्यास बर्दाश्त नहीं हो रही है। तो रसूल पाक ने दुआ फरमाई। उस दुआ के बाद अल्लाह ताला ने क्लाउड भेज के हमें हमें बारिश दी, और उस बारिश के पानी से जी भर के जिस जिसका जितना जो है ना वो दिल हो रहा था उसने पानी पिया, ठीक है। तो ये हमारे पास मेरेकल्स भी है। अच्छा, अब जब मुसलमान पहुंचे Tabuk के मौके पर, when the Muslims reach Tabuk, तो रोमन्स आर्मी की कांपे टांग गई, वो लोग भाग गए। इतने चौड़े में आए थे, लेकिन जब मुसलमान इतने डिस्टेंस के बाद आए तो उनको शौक लग गया, अरे ये क्या। वो लोग वहां से हो गए नौ दो ग्यारह। जैसे ही वो वहां से नौ दो ग्यारह हुए, प्रॉफिट पीस बी अपॉन हिम ने, अब इधर देखिएगा दो मिनट स्क्रीन के ऊपर, ये आपका आ गया Tabuk, ये Tabuk का सराउंडिंग एरियाज है। Holy Prophet peace be upon him ने सराउंडिंग एरियाज पर भी रेड्स की और यहाँ से इन तमाम एरियाज को कैप्चर किया, ठीक है। और कैप्चर करने के बाद Holy Prophet peace be upon him ने इनके साथ अलायंसेस किए, ट्रीटीज की, फ्रेंडशिप ट्रीटीज की, ठीक है, on the usual terms of jizya. जरा इसको समझ लें, यूजुअल टर्म्स ऑफ जिजिया क्या होती है कि Holy Prophet peace be upon him ने कहा कि you are we are going to give you protection, in return you are going to give us jizya tax, Medina आएगी, ठीक है। Prophet peace be upon him इस तरीके से चंद दिनों बाद वापस वहां से निकले and he started to return for Medina. अच्छा, अब बीच रास्ते में क्या होता है, बीच रास्ते में कुछ अचानक से ऐसे लोग आ जाते हैं सामने जो Holy Prophet peace be upon him को जो है ना वो Holy Prophet peace be upon him या मुसलमानों को किल करने की कोशिश करते हैं, लेकिन Holy Prophet peace be upon him को सहाबा कराम, फॉर एग्जांपल हजरत हुज़ैफा एक्सेट्रा, हजरत अबू बकर एक्सेट्रा एक्सेट्रा, आपस में सराउंड करके Holy Prophet peace be upon him को मुनाफिकीन से बचाते हैं। और इसके ऊपर आपके सामने ये आयत है, ठीक है, जो मैं हाईलाइट कर रहा हूँ कुरान की, सूरह अनफाल की ये आयत है, ठीक है।
And they resolved that plot to murder Prophet Muhammad which they were unable to carry out. ठीक है ना, तो मुनाफिकीन ने Holy Prophet peace be upon him को किल करने की कोशिश की, but they were, they were unsuccessful. ठीक है ना। अच्छा, Holy Prophet peace be upon him जब मदीना आए तो 80 से ज्यादा मुनाफिकीन ने आके माफी मांगी, हमसे तो गलती हो गई। प्रॉफिट ने बोला तुम्हारा मैटर, तुम्हारा हिसाब किताब अल्लाह के हाथ में मैंने छोड़ दिया। अच्छा, अब मैंने आपको शुरू में एक बात बताई थी बच्चों, वो क्या बात बताई थी कि कुछ ऐसे कंपेनियंस थे जो जेन्युइनली जिनके कुछ रीजंस थे जो ज्वाइन नहीं कर सके थे इस एक्सपीडिशन को। फॉर एग्जाम्पल यहाँ पर हाईलाइट किया है मैंने आपके सामने हिलाल बिन उमैया, काब बिन मालिक, तो ये तीनों सिंसियर बिलीवर्स थे, लेकिन ये Tabuk expedition को ज्वाइन नहीं कर सके थे, तो इन्होंने रसूल पाक से माफी मांगी और उसके बाद Holy Prophet peace be upon him left their matters in the hands of Allah. अब ना इनसे कोई बात करता था ना कोई, तो ये बेचारे ना सैड हो गए थे बिल्कुल कि यार no one was talking to him, जाहिर है कि आपने पार्टिसिपेट नहीं किया। तो Holy Prophet peace be upon him ने इनका मैटर अल्लाह के हाथ में छोड़ा। सूरह तौबा की जो है ना वो आयतें आई और इनको 50 दिन बाद जो है ना वो अल्लाह ताला ने बोला कि ए रसूल आप इनको माफ करें, इनके दिल में कोई आ, कीना नहीं था, कोई बदी नहीं थी, ये जेन्युइन रीजंस की वजह से नहीं ज्वाइन कर पाए थे। ठीक है ना। अच्छा, अब Tabuk expedition के आउटकम्स क्या हैं या इंपॉर्टेंस, ये देख लेते हैं, इंपॉर्टेंस या आउटकम्स। भाई Tabuk expedition की इंपॉर्टेंस या आउटकम्स में सबसे पहली चीज आप ये लिखेंगे, रोमन्स को हमारी ताकत का अंदाजा हो गया कि हम क्या चीज हैं, ठीक है, हमारा एक भरम कायम हो गया, हमारा एक स्टेटस कायम हो गया, ठीक है। दूसरा, मुसलमानों के पास एक्सपीरियंस आया कि सीरियन से कैसे लड़ना है, ये एक्सपीरियंस हमें आगे चल के काम आएगा। हिपोक्रेट सामने आ गए कि भाई ये मुसलमान जो है वो सच्चे नहीं है, ये तो मुनाफिकीन है, समझ रहे हो बात को। सो दीज, और इसी तरह you can write another point कि मुसलमानों को अब क्या मिलने लगा, यहाँ पर जिजिया मिलने लगा, ठीक है। तो दीज वर द आउटकम्स या इंपॉर्टेंस या significance of this incident called the Tabuk expedition, ठीक है। चलें, if you guys have any questions you can post them to me, ठीक है, in your through your this thing called what, WhatsApp, ठीक है ना। चलें, will stop here, till then अपना ख्याल रखिएगा, टेक केयर, अल्लाह हाफिज।